तो इसको हल कीजिए तो क्या होगा ये? देखिए तो इसमें से कुछ कट जाएंगे। नी ऊपर जो रहता है, ऊपर जो है संख्या उसमें नीचे का भाग देते हैं, तो तीन से भाग दे देंगे, तीन एक का तीन, ये कट गया। तो ऊपर कितना बच गया, एक बचा चार, और ये भी चार भी कटेगा, चार को भी काटिए दो से, दो दूनी चार, दो तिहाई छः, ठीक है। अब तो नहीं कटेगा, तो अब जितना बचा है संख्या वही उतार लीजिए। यहाँ कितना बचा, यहाँ तो एक बचा, ठीक है, एक बच गया। तो ये तो दोनों नहीं, यहाँ तीन बचा है, ये तीन हो गया है कटने के बाद, ठीक है। गुणे ऊपर दो बचा है बटे पाँच नीचे है, गुणे सात बचा है और नीचे एक। अगर सात बट के बटे कुछ नहीं रहता तब पर भी एक लिख सकते हैं, ठीक है। तो अब देखिए गुणा कर दीजिए, दो में एक का गुणा करेंगे तो दो ही होगा, गुणे सात, कहने का मतलब चलिए करिए गुणा, एक एक का करिए, पहले दो में इस एक का दो में करिए, दो एक का दो बटे तीन पचे पंद्रह गुणे सात बटे एक है। अब फिर सात में दो का करिए, सात दूनी चौदह बटे पंद्रह एक का पंद्रह, तो कितना हो गया चौदह बटे पंद्रह। यही आंसर है आपका, ठीक है। तो ये आप लोगों को समझ में आया होगा। और दू, दूसरा देखते हैं, दूसरा उदाहरण देख लेते हैं। पाँच बटे आठ गुणे सात बटे नौ गुणे तीन बटे दो। तो चलिए तो लिखिए, ऐसे लिख लीजिए, ऐसे भी लिख सकते हैं, पाँच गुणे सात गुणे तीन बटे आठ गुणे नौ गुणे दो। अब काटिए, तीन से कट जाएगा, तीन का तीन, तीन त्रिक का नौ। अब अब तो नहीं कटेगा, अब नहीं कटेगा। तो अब जितना बचा संख्या पहले लिख लीजिए, पाँच गुणे सात गुणे यहाँ एक हो गया, एक लिखें चाहे ना लिखें कोई मतलब नहीं, लेकिन लिख दे रहे हैं समझने के लिए आप लोगों को। यहाँ आठ बचा गुणे यहाँ तीन बच बचा है गुणे यहाँ दो बचा है। अब गुणा कर लीजिए जितनी संख्याएं बची हैं, तो पाँच सते पैंतीस गुणे एक, पैंतीस एक का पैंतीस ही हो गया होगा, बटे आठ त्रिक चौबीस, चौबीस दूना अड़तालीस, ये आंसर हो गया आपका। इसको और छोटा भी कर सकते हैं, लेकिन नहीं, छोटा ही नहीं होगा, ये कम है ना तो छोटा नहीं होगा। ठीक है, यही आंसर हो गया आपका। पाँच बटे छः भागे तीन बटे सात। तो इसको कैसे हल करेंगे? तो देखिए, जब भागे का निशान जहाँ आता है तो इस सामने वाली संख्या को उल, उलट देते हैं, उल्टा कर देते हैं। तो तो क्या होगा, पाँच बटे छः सामने वाली संख्या को उल्टा करेंगे, लेकिन यहाँ भाग भाग का निशान है तो गुणा का निशान कर, कर देते हैं। गुणा का निशान करके सात बटे तीन कर देंगे यहाँ। ठीक है, अब इसको हल कर देंगे, आंसर आ जाएगा। तो चलिए पाँच, चलिए पाँच गुणे सात बटे छः गुणे तीन, तो पाँच सते पैंतीस बटे छः त्रिक अठारह, पैंतीस बटे अठारह उत्तर आ गया। और इसको और छोटा कर सकते हैं, पैंतीस में भाग दे करके अठारह का, तो भाग दीजिए अठारह का भाग इसमें, पैंतीस में अठारह का भाग दीजिए, पैंतीस भागे अठारह करेंगे, अठारह दूना छत्तीस ज़्यादा हो जा रहा है तो एक बार जाएगा अठारह, तो पैंतीस में से अठारह घटाएंगे <clears throat> कितना बचेगा, सत्रह बच गया। ठीक है, तो कितना उत्तर आ गया आपका, उत्तर आपका कितना आया, एक सही सत्रह बटे अठारह, ये आंसर हो गया आपका, यही आंसर हो गया आपका। ठीक है, इसको हल करिए। इसको कैसे हल करेंगे, तो सबसे पहले ये तो भिन्न का जोड़ है, तो भिन्न का जोड़ लगाते समय सबसे पहले जो नीचे की संख्याएं हैं, अगर एक समान सभी संख्या संख्याएं अगर नीचे की एक समान रही होती, मतलब कहने का मतलब सभी की संख्या एक रही होती नीचे, मतलब हर, तो क्या हो जाता, तो ये अलग हो जाता, अलग तरीका लगाने का हो जाता। लेकिन समान एक समान नहीं है तो सभी का लसा निकालेंगे। किसका किसका लसा निकालेंगे, छः दो पाँच चार, ये जो नीचे की संख्याएं हैं हर का लसा निकालते हैं। तो निकालिए लसा, काटिए पहले दो से काटिए, दो से कटेगी, दो तिहाई छः, दो एक का दो, पाँच नहीं कटेगा उतार लो, दो दूनी दो दूनी चार, फिर दो से काटिए क्योंकि एक दो है अभी दो से कट जाएगा, तीन नहीं कटेगा, तीन को उतारिए, पाँच भी नहीं कटेगा, दो कट जाएगा, दो एक का दो। अब तीन से काटिए, तीन एक का तीन, यहाँ एक है और पाँच नहीं कटेगा, ठीक है। अब पाँच से काटिए, पाँच एक का पाँच, सभी कट गया। तो क्या आ गया यहाँ, इसी ये क्या हो जाएगा, दो गुणे दो गुणे तीन गुणे पाँच, क्या हो जाएगा, दो गुणे दो गुणे तीन गुणे पाँच, तो कितना हो जाएगा, दो दूनी चार तीन बारह पंजे साठ, साठ क्या हो गया, लस हो गया, लस बराबर साठ हो गया। तो चलिए लस नीचे लिखते हैं। अब इसका भाग देते हैं, छः का भाग साठ में दीजिए, कितना बार जाएगा, छः दहा में साठ। यहाँ दस क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि भाग देंगे तो दस बार जाएगा। छः दहा में साठ गुणे ऊपर की संख्या का गुणा करते हैं, पाँच है ऊपर और प्लस का निशान बीच में है तो प्लस लगाएंगे। अब दो का भाग देंगे इसमें साठ में तो कितना बार जाएगा, दो तीस बार जाएगा, दो तीन छः, मतलब दो का जब साठ में भाग देंगे तो तीस आएगा। गुणे ऊपर तीन है, तीन यहाँ लिख देंगे तब प्लस पाँच का भाग देंगे साठ में तो कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा, बारह पंजे साठ होता है, ठीक है। बारह आ गया, गुणे ऊपर चार है तो ऊपर का गुणा कर देंगे, धन चार का आप देंगे साठ में भाग तो, तो कितना जाएगा, पंद्रह जाएगा, पंद्रह चौका साठ गुणे ऊपर तीन है, तीन का गुणा कर देंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, दस गुणे पाँच, दस पचे पचास, धन तीस गुणे तीन, तीस तीन नब्बे हो गया, धन बारह चौका अड़तालीस हो गया, धन पंद्रह तिया पैंतालीस हो गया, बटे साठ है, साठ कर देंगे। तो अब सबको जोड़ लेंगे, जोड़िए सबको, पाँच आठ पाँच तेरह के तीन, एक हाथ लगा, हासिल लगा एक, तो चार एक पाँच, चार नौ, नौ दूनी अठारह, अठारह पाँच तेईस बटे साठ, इतना आ गया। तो इसमें भाग देंगे, तो एक बार देख लीजिए सही आया है कि नहीं। पाँच आठ पाँच तेरह के तीन, एक हासिल लगा, पाँच एक छः, नौ छः पंद्रह, पंद्रह आठ तेईस, तो इतना आया। अब साठ का भाग देंगे इसमें, दो तीन तीन भागे साठ, तो साठ का भाग देंगे तो कितना बार जाएगा, छः।